इस वीडियो में गाइस हम लोग डिस्कस करने वाले हैं nil ITR 1 filing के बारे में फॉर the assessment year 24 और 25 के लिए। निल आखिर इनकम टैक्स रिटर्न होती क्या है, new versus old tax regime किस रिजीम में आपको फाइल करनी चाहिए निल आईटीआर अगर आप फाइल कर रहे हैं तो, प्लस किन लोगों को यहाँ पे रिक्वायरमेंट होती है, क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं, ये सब कुछ जानने को मिलेगा आपको इस वीडियो के अंदर। साथ में बताना चाहूँगा, अगर आप एक एक्सपर्ट के थ्रू बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट के ऊपर अपनी आईटीआर फाइलिंग कराना चाहते हैं पिछले 3 सालों की, तो यहाँ पे मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं। पहले देखिए, अगर मैं बात करूँ कि निल आईटीआर का मतलब क्या होता है। निल आईटीआर का सिंपल सा मतलब है कि आपकी जो इनकम है वो अंडर बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है। इंडिया में जो बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट है, अगर मैं ओल्ड टैक्स रिजीम की बात करूँ तो 2.5 लाख रुपए तक है, न्यू टैक्स रिजीम के अंदर ये 3 लाख रुपए तक है। यानी इतनी इनकम तक आपको कोई भी ऐसे प्रूफ वगैरह ऐसा कुछ भी नहीं चाहिए होता है। नॉर्मल तरीके से आप अपनी आईटीआर के अंदर शो कर सकते हो और गवर्नमेंट आपसे कोई भी टैक्स का परसेंटेज वगैरह भी कुछ भी चार्ज नहीं करती है। वैसे हमारे इंडिया के अंदर गवर्नमेंट आपको टैक्स के ऊपर सब्सिडी भी प्रोवाइड करती है। तो अल्टीमेटली अगर मैं बात करूँ तो ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं लगता है और न्यू टैक्स रिजीम के अंदर 7 लाख रुपए तक कोई भी टैक्स आपको अपनी जेब से पे नहीं करना पड़ता है। अब देखिए यहाँ पे चाहे आप निल आईटीआर फाइल कर रहे हैं या नॉर्मल आईटीआर फाइलिंग कर रहे हैं, इसकी हमेशा एक लास्ट ड्यू डेट होती है 31 जुलाई, यानी 31 जुलाई तक आपको वो फाइल कर देनी होती है। अगर आप लेट भी करना चाहते हो तो जो निल आईटीआर होती है बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट के अंडर में, तो उसको आप 31 दिसंबर तक भी यहाँ पे फाइल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आप 2.5 से 5 लाख के बीच या 7 लाख तक इनकम दिखाओगे तो टैक्स तो पे नहीं करना पड़ेगा, लेकिन 1000 रुपए की पेनल्टी जरूर पे करनी पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पे इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करने से पहले इनकम टैक्स की साइट के ऊपर आपका अकाउंट होना चाहिए, आपको एक यूजर आईडी और पासवर्ड सेट करना आना चाहिए। तो इसके लिए मैंने डेडिकेट वीडियो बना रखा है, ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो सबसे पहले अपना अकाउंट जरूर बना लेना। अब देखिए अगर मैं डॉक्यूमेंट्स की बात करूँ तो भाई कोई भी फिजिकल डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए होगा। आईटीआर जो आपका सेल्फ असेसमेंट बेसिस पे फाइल होती है तो आपको सिर्फ फिगर्स डालने पड़ते हैं, कोई भी ऐसे डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड नहीं करना पड़ता है। बेनिफिट्स की बात करो, लोन, वीजा पर्पस या कहीं पे भी ऐसे इनकम प्रूफ आप अपनी आईटीआर को अटैच कर सकते हो। तो चलिए मैंने यहाँ पे अपने पोर्टल के अंदर सिंपली तरीके से लॉगिन कर लिया है। और जैसे आप अकाउंट बनाएंगे तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखने वाला है। अब सबसे पहला काम आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको जाना है ई फाइल सेक्शन के ऊपर, इनकम टैक्स रिटर्न। यहाँ पे आपको मिल जाता है फाइल इनकम टैक्स रिटर्न। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है अपना असेसमेंट ईयर। तो जैसे अब हम लोग करंट असेसमेंट ईयर के लिए फाइल कर रहे हैं, 2425 सेलेक्ट कर लिया, ऑनलाइन मोड मैंने सेलेक्ट कर लिया, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है, स्टार्ट न्यू फाइलिंग बटन के ऊपर क्लिक करना है। ये आपका स्टेटस पूछेगा, इंडिविजुअल हो आप, कंटिन्यू बटन के ऊपर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे फॉर्म्स आएंगे ITR 1, 2 और 4 और 3 करके भी आता है। तो अगर आप एक निल आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो there is a maximum chances कि आप नॉर्मल से अपनी एक इनकम दिखाना चाहते हैं, तो 90% केस में हमेशा आपको ITR 1 ही यहाँ पे चूज करना है। बाकी ITR 4 के ऊपर भी अगर आप बिजनेस वगैरह कर रहे हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड बंदे हैं, तो ITR 4 आपके ऊपर एप्लीकेबल होती है, उसके ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। तो यहाँ पे अभी राइट now मैंने ITR 1 चूज कर लिया है, प्रोसेस विद ITR बटन के ऊपर क्लिक करेंगे।
लेट्स गेट स्टार्टेड पे क्लिक करेंगे। ये आपसे रीजन पूछेगा क्यों फाइल करना चाहते हो, तो अदर रीजन मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। देखिए यहाँ पे बहुत सारे शेड्यूल्स आ चुके हैं, अब वन बाय वन करके हमें शेड्यूल्स को कंफर्म करना है। तो सबसे पहले आता है नेचर ऑफ द एम्प्लॉयमेंट। तो देखिए यहाँ पे आप एक निल की आईटीआर फाइल कर रहे हैं, आप अपनी एक छोटी सी इनकम दिखाना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपके पास में सिंपली तरीके से एक अदर्स का ही ऑप्शन आता है, तो उसी को आपको सेलेक्ट करना है। फिर आपको थोड़ा सा नीचे जाना है, यहाँ पे आपको new versus old tax regime के बारे में पूछने वाला है कि आप ऑप्ट आउट करना चाहते हैं। तो देखिए आप अगर निल की आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो मैंने बताया कि न्यू टैक्स रिजीम के अंदर 3 लाख तक कोई टैक्स मतलब बेसिक एमिशन लिमिट होती है और ओल्ड टैक्स रिजीम के अंदर 2.5 लाख होती है। तो ऑब्वियसली बात है यार, आपको चेंज करने की ज़रूरत ही नहीं है, आपके लिए न्यू टैक्स रिजीम ही ज़्यादा बेटर रहने वाली है, क्योंकि वहीं पे आप अपनी ज़्यादा से ज़्यादा इनकम डिस्क्लोज कर सकते हो और कोई भी आपको टैक्स वगैरह पे नहीं करना पड़ेगा। तो बेटर होगा इसको यस मत करना, इसको नो ही रहने देना। फिर नीचे जाएंगे, यहाँ पे आपको अपना बैंक डिटेल्स मिल जाएगा। अगर ऐड नहीं है तो आईएफएससी कोड डालो, अकाउंट नंबर डालो और ऐड करवा लो। अगला कॉलम आता है हमारा ग्रॉस टोटल इनकम का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ये बहुत सारे क्वेश्चन पूछेगा, सभी को यहाँ पे स्किप कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि अगर आप एक निल की आईटीआर फाइल कर रहे हैं तो ऑब्वियसली बात है आपकी कोई सैलरी की इनकम नहीं है भाई, कोई हाउस प्रॉपर्टी की इनकम नहीं है। मान लीजिए कोई ऐसी इनकम है जिसका यहाँ पे आपको कहीं पे भी कॉलम वगैरह कुछ नहीं मिलेगा। वैसे ये तीन शेड्यूल में बड़ा होता है। पहला अगर आपका मान लीजिए सैलरी की इनकम आती है, अगर कैश में भी मिलती है तो यहाँ पे आप दिखा सकते हो। अब दिखाना कैसे होता है, आप एडिट बटन के ऊपर क्लिक करो, जो आपका यहाँ पे फर्स्ट वाला कॉलम है सैलरी का, कैश के अंदर भाई जितनी सैलरी मिलती है उतनी दिखा दो, मतलब 2.5 लाख के अंडर दिखा दो या 3 लाख के अंडर दिखा सकते हो। इसके अलावा भाई कहीं पे भी कुछ करने की जरूरत नहीं है, कोई भी अलाउंसेस लेने की जरूरत नहीं है क्या, क्योंकि ऑलरेडी भाई आपकी कमी इनकम है और आप एक निल की आईटीआर फाइल कर रहे हो तो ऐसा कुछ भी जो है करने की जरूरत नहीं है। बाय डिफॉल्ट स्टैंडर्ड डिडक्शन आपको 50,000 के मिल जाती है। इसी तरह से मान लीजिए अगर आप निल आईटीआर के अंदर अपनी जो है कि रेंट की इनकम दिखाना चाहते हो तो यहाँ पे एडिट इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको let out का ऑप्शन मिल जाता है, जितना आपको रेंट मिलता है, कितना आप म्युनिसिपल पार्टी को टैक्स पे करते हो, ठीक है। अगर लोन ले रखा है तो उसका आप डिडक्शन ले सकते हो, लेकिन भाई निल की आईटीआर है तो डिडक्शन लेने की जरूरत ही नहीं पड़ने वाली। अब भाई इसमें मेन कॉलम आता है हमारा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज का, तो there is a maximum chance है आप जिनकी भी निल आईटीआर फाइल कर रहे हैं उनके लिए यही कॉलम इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब इसके अंदर आपके सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट हो गया, आपका एफडी का इंटरेस्ट हो गया, यहाँ पे आप अपना सेविंग बैंक अकाउंट का इंटरेस्ट दिखाओ, एफडी का यहाँ पे आप अपना जो है इंटरेस्ट वगैरह दिखा सकते हो। या मान लो कोई ऐसी इनकम है जिसका यहाँ पे कॉलम नहीं दिया हुआ, तो सबसे अच्छी बात क्या है, यहाँ पे आपको ना एक एनी अदर का कॉलम मिलने वाला है। तो यहाँ पे आप जो है कोई भी अपनी एक इनकम डिस्क्लोज कर सकते हो। यहाँ पे आपको कोई भी जस्टिफिकेशन देने की जरूरत नहीं है, छोटा सा एक डिस्क्रिप्शन डाल दो किस टाइप की इनकम है और सिंपली तरीके से यहाँ पे आप कंफर्म कर दो। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने टोटल 2,84,543 की इनकम दिखा दी है, मेरे को यहाँ पे कंफर्म करना है। अब नीचे डिडक्शन का कॉलम आता है, हम लोग न्यू टैक्स यहाँ पे वैसे भी चूज कर रखा है तो कोई भी डिडक्शन मिलती नहीं है, और अगर मिलती होती तो भी फाइल करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी भाई आप अपनी इनकम 3 लाख या 7 लाख के नीचे ही दिखा रहे हो। फिर नेक्स्ट कॉलम भाई टैक्स पेड का आता है, अगर कोई टीडीएस कटा हुआ है तो वो आपको दिख जाएगा, वरना ये सारा ब्लैंक रहने वाला है, इसको भी आपको कंफर्म करना है। लास्ट में भाई आती है टोटल टैक्स लायबिलिटी, तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो 3 लाख के ऊपर है तो यहाँ पे मेरा भाई कोई टैक्स ही नहीं बन रहा। अगर 3 लाख के बाद में भी होता, ठीक है, मतलब ज़्यादा इनकम भी होती, तो सात लाख के नीचे भी आपका कोई टैक्स नहीं बनता, आपको अपनी जेब से भाई कोई भी पे नहीं करना पड़ता। तो अगर एक नील की आईटीआर फाइल कर रहे हो तो ग्रेजुअली आप अपनी इनकम जो है यहाँ पे हर साल बढ़ा सकते हो। अगर आप पिछले तीन सालों से फाइल कर रहे हो तो हर साल थोड़ी थोड़ी यहाँ पे बढ़ा सकते हो। तो इसी का एडवांटेज आपको ये मिल जाएगा कि सात लाख तक की इनकम पे भी जेब से कोई भी आपको टैक्स वगैरह पे करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। अब भाई कुछ नहीं करना, आप प्रोसीड बटन के ऊपर क्लिक करना है, या आपकी एक समरी आ जाएगी, ठीक है, कंप्यूटेशन आ जाएगा, इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। भाई आपको चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है, प्रोसीड टू प्रीव्यू बटन के ऊपर क्लिक करना है, ये ऑफिशियल आईटीआर वन का फॉर्मेट आ जाएगा, इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। लास्ट में भाई प्रोसीड टू वैलिडेशन बटन का क्लिक है, जैसे आप क्लिक करोगे अगर कोई भी ऐसी चीज जहां पे कोई गड़बड़ हो रखी है जो छूट गई है आपसे, तो ये आपको बता देगा और जैसे इसके ऊपर आप क्लिक करोगे ये आपको वहां पे लेके जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं अब हमारा जाके वैलिडेशन सक्सेसफुल हो चुका है। अब कुछ नहीं करना भाई, अपना एक आधार ओटीपी डालो और आपकी इनकम टैक्स रिटर्न यहाँ पे जो है गवर्नमेंट को सबमिट हो जाती है। अब यहाँ पे कई लोगों के डाउट्स ये होंगे कि एक बार अगर मैंने इनकम टैक्स पोर्टल पे अकाउंट बना दिया तो ऐसा है क्या हर साल ही मुझे अपनी आईटीआर यहाँ पे फाइल करनी पड़ेगी? जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, वो आपकी चॉइस है भाई कि कब आप फाइल करना चाहते हो। बाकी मैं तो यही रिकमेंड करूंगा आपको हर साल यहाँ पे जो है फाइल करनी चाहिए। अकाउंट बने, बनाने का मतलब ये नहीं होता कि हर साल आप जो एक तरह से मैंडेटरी हो जाती है कि भाई आपको फाइल करनी करनी है। बाकी अगर मैं लॉ के अकॉर्डिंग बात करूं तो जिनकी भी बेसिक एमिशन लिमिट के ऊपर होती है इनकम, उनको भाई आईटीआर हमेशा फाइल करनी ही होती है। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आप एक एक्सपर्ट के थ्रू कंसल्टेंसी लेना चाहते हो या आईटीआर फाइलिंग कराना चाहते हो, link in the description box. Thank you guys, thank you very much.